जय माता दी दोस्तों, स्वागत है आपका Vinu ki rasoi में। कैसे हैं आप सब? आशा है आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और बहुत ही खुश होंगे। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी। बथुआ बहुत ही स्वस्थ होता है और ये हमें बीमारियों से भी बचाता है, तो इसलिए मैंने एक बथुआ का रेसिपी लेकर के आई हूँ आपके सामने। तो बथुआ हमने ले लिया ढाई सौ ग्राम, इसको मैंने दो तीन पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लिया और इसको मैं चॉप कर दे रही हूँ। तो ये देखिए, फाइनली चॉप करना है, ज़्यादा मोटा नहीं काटना है, फाइनली चॉप करना है। बथुआ का आप तो बहुत कुछ बना के खाए होंगे, रायता, पराठा, बहुत तरह के रेसिपी, लेकिन आज मैं बिल्कुल अलग तरीके से आपके सामने में एक रेसिपी लेकर के आई हूँ। इसके लिए हमने यूज़ किया है कुछ आलू, उबला हुआ आलू। तो ये देखिए, हमने पाँच सात आलू ले लिया है उबला हुआ, इसको हम अच्छी तरह से ग्रीट कर ले रहे हैं। आप चाहे तो हाथ से भी इसको तोड़ सकते हैं, और लेकिन हमें लम्स नहीं चाहिए तो इसलिए हमने ग्रीट कर लिया। तो और इसके, इसमें हम ऐड करने जा रहे हैं लहसुन अदरक का कूटा हुआ पेस्ट और कुछ प्याज। तो मैंने दो प्याज ले लिया है मीडियम साइज़ का, उसको फाइनली चॉप कर लिया है और ये लहसुन अदरक को कूट लिया है। तो चलते हैं पैन की ओर। मैंने पैन में दो चम्मच रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है, आप चाहे तो सरसों तेल भी यूज़ कर सकते हैं। और ये देखिए हमारा तेल गर्म हो चुका है और इसमें हम ऐड कर रहे हैं हमारा लहसुन अदरक का कूटा हुआ पेस्ट। तो अब इसको हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे जब तक ये थोड़ा ब्राउन हो जाता है। और ये ब्राउन होते ही हम इसमें ऐड करेंगे हमारा प्याज, ये चॉप कर करके जो रखा है हमने, तो ये प्याज हमने ऐड कर दिया और इसको भी थोड़ा ब्राउन कलर तक हो जाए तब तक हम इसको थोड़ा फाइन मतलब रोस्ट कर लेंगे। दोस्तों हेल्दी होने के साथ साथ ये बहुत ही टेस्टी भी होता है। दोस्तों ये रेसिपी आपको कैसा लगा तो प्लीज़ मुझे एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप लाइक कर दीजिएगा, नहीं तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो। और अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा हमारा चैनल, क्या ताकि जब भी मैं कोई नई रेसिपी लेके आऊँ तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले। तो ये देखिए दोस्तों, हमारा प्याज ब्राउन हो चुका है और इसमें हम ऐड कर दिए दो गिलास पानी। तो आप चाहे अपने अनुसार यूज़ कर सकते हो पानी आपको कितना चाहिए उसमें। और हाफ स्पून से थोड़ा ज़्यादा हमने नमक यूज़ किया और इसको ढक करके हम एक मिनट तक पकाएंगे ताकि इसमें एक उबाल आ जाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारा जो बथुआ हमने चॉप करके रखा था वो बथुआ उसमें हम ऐड कर देंगे। तो ये देखिए हमारा उबाल आ रहा है इसमें, ये देखिए उबाल आ गया है और हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं हमारा चॉप किया हुआ बथुआ। तो बथुआ को भी हम एक मिनट तक पकने देंगे ताकि वो सॉफ्ट हो जाए बढ़िया से। तो ये देखिए हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है सारे को और इसमें हम उसको ढक करके एक मिनट तक पकने देंगे।
और ये देखिए दोस्तों, इसमें एक उबाल आ चुका है, बथुआ भी बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका होगा। हम इसको चेक कर लेते हैं एक बार। तो ये देखिए हमारा बथुआ बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। और अब हम इसमें ऐड करने वाले हैं सीक्रेट चीज़, जो आपको मैंने बताया था कि इसमें हम आटा यूज़ नहीं करने वाले हैं। इसमें हम यूज़ करेंगे एक कप सूजी, जो बहुत ही हेल्दी होता है। इसका कोई भी डिश आप बना करके खा लीजिए, इडली कुछ भी, बहुत ही हेल्दी होता है पेट के लिए और बहुत ही अच्छा भी होता है। तो अगर आपने कोई हेल्थ डिश बना लिया आपने सूजी का और पूरे दिन आप, आपको भूख नहीं लगेगा वो खाने के बाद। तो इसीलिए हमने इस, इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है पहले, क्योंकि गर्म पानी में अगर हम सूजी डालते हैं तो वो गांठें बनने लगती है। इसीलिए उसको पहले से अच्छी तरह से बथुआ के साथ हम मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसमें ऐड करेंगे हमारा मैश किया हुआ पोटैटो। तो ये देखिए हमने मैश करके जो रखा था ये पोटैटो हम ग्रेड वाला, तो हम इसको अच्छी तरह से पहले मिक्स करके बढ़िया से एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। और अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के लिए हम इसको दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे, तभी जा कर के ये ठंडा होगा। तो इसको हम अब ट्रांसफ़र करते हैं परात में। तो हम परात में इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो इसके लिए हमने पहले, उससे पहले हमने इसमें यूज़ किया है एक कप के थोड़ा कम ही है इसमें मैंने मैदा यूज़ किया है। तो मैदा और इसको अच्छी तरह से सारे को मिक्स करते हुए हम इसको एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। और देखिए हमारा डो तैयार हो चुका है और हम चलते हैं बनाने के लिए। तो हमने ये छोटा सा इसमें लोइया लिया है, इसको लोइया को अच्छी तरह से गोल करके हाथ में थोड़ा सा रिफाइन लगा लेंगे और इसको अच्छी तरह से गोल करके हम रोटी बेलेंगे। आप चाहे तो हाथ से भी बना सकते हैं, मैं दोनों तरीका से दिखाऊंगी आपको बना करके। तो ये देखिए हमने बेलन से बेल करके बनाया है इसको, बहुत अच्छा से। थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिएगा, आटा नहीं लगाना इसमें, ऑयल लगा देना है। और ऑयल लगा करके थोड़ा सा इसको बेल लेना है पतला करके। तो इसका पराठा बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी लगेगा आपको, इतना अच्छा लगेगा कि आप बार बार बनाएंगे, अपने बच्चे को भी खिलाएंगे कि हेल्दी तो होता ही है, ऊपर से ये टेस्टी भी बहुत ही होता है। तो चलते हैं बनाने के लिए। तो हमने एक पैन ले लिया, ये तवा ले लिया सॉरी, और तवा गर्म हो चुका है और इसमें हम अब रोटी डालते हैं। तो और ये देखिए हमने रोटी इसमें डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से हम सेकेंगे। तो ये एक साइड से सेक चुका है और इसको हम पलट देते हैं। तो दोनों साइड से हमें बराबर अच्छी तरह से सेकना है। तो ये देखिए एक साइड से सेक चुका है और इसको दूसरे साइड से भी इसी तरह से हम सेकेंगे। तो इस पर हमने रिफाइंड लगाया, आप चाहे तो घी भी इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप घी भी लगा सकते हैं। मैंने रिफाइंड लगाया है और इसको दोनों साइड से हल्का हल्का रिफाइंड लगा करके हम इसको सेक लेंगे। और मैं आपको फाइनल दिखाती हूँ कि हमारा पराठा सेक करके कितना सुंदर दिख रहा है, एकदम सॉफ्ट लगेगा, आपको लगेगा नहीं कि आप पराठा खा रहे हैं, इतना ज़्यादा सॉफ्ट लगेगा ये पराठा। देखिए हम दोनों साइड से इसमें रिफाइंड लगा दिए हैं अगर आपने एक बार ये रेसिपी बना करके अपने बच्चों को खिला दिया तो ये बार बार आपको रिक्वेस्ट करेंगे बनाने के लिए, क्योंकि इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना कि क्या बताएँ। आप मेरे पे विश्वास मत कीजिए, लेकिन आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब मैं प्रॉमिस करती हूँ आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, हद से ज़्यादा, क्योंकि मुझे भी बहुत ज़्यादा पसंद है, मेरा बच्चे भी इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। तो मैं इसको बना करके हमेशा देती हूँ बच्चे के लंच में भी। आप चाहे तो ब्रेकफास्ट में भी दे सकते हैं और लंच में भी दे सकते हैं बच्चे के टिफ़िन में। तो ये देखिए हमारा पराठा बनकर तैयार हो चुका है। तो देखिए कितना सुंदर दिख रहा है और इसको मैं फाइनल आपको दिखाती हूँ हमारा पराठा सारा सीख करके कितना अच्छा तैयार होकर के दिखता है। ये देखिए अब मैं आपको बिना बेलन का बेल के दिखाती हूँ। इसमें देखिए हाथ के हाथ से प्रेस करते हुए इसको फैला लेंगे रोटी को। बहुत अच्छा तरह से ये फैल जाता है हाथ से ही। और ये देखिए एकदम बिल्कुल गोला सा पराठा बन बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए आप इसी तरह से हाथ से भी बना सकते हैं। ये थोड़ा आप थोड़ा सा हाथ में रिफाइंड या तेल कुछ भी लगा लीजिएगा तो बिल्कुल नहीं चिपकेगा आपके हाथ में और इतना अच्छा से जैसे आप बेलन से बेलते हैं वैसे ही बेल जाएगा। फाइनली सारा पराठा सीख चुका है और ये देखिए मैं इसको एक फोल्ड करके दिखाती हूँ कितना सॉफ्ट है। खाने में भी आपको बहुत मज़ा आएगा और बहुत टेस्टी भी लगेगा। तो दोस्तों आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये आपको कैसा लगा ये रेसिपी। तब तक आप लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और खुश रहिए।